हेलो एवरीवन, मैं हूं Jay Jitendra और मैं आज आपके सामने एक और नया वीडियो लेके आया हूं, that is on RERA act 2017। तो RERA act 2017 क्या है उसको चलिए आइए देखते हैं। तो RERA act 2017, मैं यहाँ से अपना लेज़र पॉइंट यहाँ से उठा लिया और रेरा का जो फुल फॉर्म है उसको हम लोग देखते हैं सबसे पहले। इसी में बहुत सारी बातें छिपी हुई हैं। रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, मतलब रियल एस्टेट आप लोग जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं तो आप लोग थोड़ा सा सर्च कर लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ ब्रीफ में। रियल एस्टेट में जैसे आप लोग देखे होंगे कि बहुत सारे जगह पे one B H K, two B H K, three B H K के टाइप में आपको जो है फ्लैट वगैरह मिलता है, वो भी सौ साल के लिए मिलता है, पचास साल के लिए मिलता है, एग्रीमेंट वगैरह करके। ये जो काम है, ये काम कौन कर रहे हैं? तो रियल एस्टेट वाले कर रहे हैं। आपको ज़मीन तो नहीं, आपको एक फ्लैट मतलब घर प्रॉपर कुछ समय के लिए दे देते हैं। तो ये हो गया रियल एस्टेट। तो रियल एस्टेट जब आपसे पैसा लेती है, आपको घर देती है, तो उस समय उसके पास 2016 से पहले तक उन पे कोई उस प्रकार का कानून नहीं था जो कि उसको गवर्न कर सके, जो कि उसको गलत काम करने से रोक सके। फिर बाद में 2016 में फाइनली पार्लियामेंट से एक रूल पास हुआ, किसके लिए एक्ट पास हुआ, किसके लिए? रियल एस्टेट के लिए। तो ये रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई गई, मतलब एक ऐसी बॉडी बनाई गई जो रियल एस्टेट के पर जो रियल एस्टेट पर जो है अपना गवर्न गवर्नेंस दिखाएगी, मतलब उस पे जो है कानून बनाएगी, उस पे कानून करके उसको गलत काम करने से रोकेगा, that is RERA. RERA Act was introduced in the year 2016 but it has been come into force in 2017. 2016 में ही इसको पार्लियामेंट से पारित कर दिया गया था, लेकिन 2017 में ये फुल फोर्स में हमारे कंट्री में लागू हुआ। Under this act regulatory body is formed and this body governs the real estate sector. इस एक्ट के तहत एक रेगुलेटरी बॉडी बनाई गई जो कि गवर्न करेगी रियल एस्टेट सेक्टर को। यहाँ पे आप देख सकते हैं गवर्नमेंट और रियल एस्टेट के बीच में क्या लाया गया, RERA act लाया गया। कब लाया गया? 2016 में। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? The objective of this act is to provide fair deal between the real estate employers and the buyers. मतलब ऑब्जेक्टिव ही RERA act का ये है कि जो है फेयर डील कराना किनके किनके बीच में, रियल एस्टेट एम्प्लॉयर मतलब जो रियल एस्टेट में वर्क कर रहे हैं उनके बीच और जो खरीदने वाले हैं उनके बीच। तो इनका फीचर्स क्या क्या है उनको देखते हैं। Under this act the real estate company have to upload their project, building, prices ETC. इस एक्ट के तहत रियल एस्टेट को ऐसा करना होगा कि जो भी वो चीज़ बना रहे हैं, मान लीजिए कोई भी प्रोजेक्ट बना रहे हैं, कोई भी बिल्डिंग बना रहे हैं, तो उस सारे को रेरा पोर्टल पे, एक पोर्टल होता है, उस पोर्टल पे क्या करना होता है कि जाके अपलोड करना होता है विथ प्राइस कि भैया ये बी एच के का फ्लैट टू बी एच के का इतना में मिल जाएगा, इसका ये प्राइस है, अभी मेरा प्रोजेक्ट इतना तक कंप्लीट हुआ है, ये प्रोजेक्ट की आ, सारी प्रोग्रेस है। Due to this act the project is being completed on time and delivered to the buyers. मान लीजिए आप जो है बायर से, मान लीजिए रियल एस्टेट क्या करता था पहले, बायर से प्रॉमिस करता था कि मैं आपको दो महीने चार महीने में घर दे दूंगा। फिर उसके बाद जो है बायर भी है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उस तरीके के डिसीजन लेते थे रियल एस्टेट के कहने पे। फिर होता क्या था कि रियल एस्टेट वाले उस पैसे को कहीं और यूटिलाइज करके फिर कहते थे कि भैया छः नहीं आठ दस बारह महीने लग जाएंगे, फिर एक साल बाद आओ, दो साल बाद आओ। तो इसके वजह से जब ये RERA एक्ट आ गया तो फिर क्या हुआ, ये सारी जो टाइम जो RERA ये जो रियल एस्टेट वाले थे गलत कर रहे थे, फिर क्या हुआ कि डिलीवर होने लगा जो भी प्रोजेक्ट है बायर्स को डायरेक्टली ऑन टाइम। तो due to this act the project is being completed on time delivered to the buyers. Due to this act penalty for real estate employers is same as for the buyers. मतलब इस एक्ट के तहत ऐसा होता था कि मान लीजिए आपको बोला गया कि भैया आपको इतना इंस्टॉलमेंट भरना है, बायर को रियल एस्टेट बोलता था पहले कि आप एक काम करो कि आपको किस्त है इतना, इंस्टॉलमेंट ये है, आप इतना इंस्टॉलमेंट भर देना। फिर होता क्या था, कभी कभार बायर से आ, कोई चूक हो जाती थी या ऐसा होता था कि उनको दिक्कत आ जाने पे वो क्या करते थे, पैसा इंस्टॉलमेंट नहीं भर पाते थे। तो फिर उनको क्या करता था ना कि ये लोग रियल एस्टेट वाले बहुत फाइन ठोकते थे और रियल एस्टेट से अगर जो गलती हो जाती थी तो फिर उस पर कोई प्रकार का जो है जो पेनाल्टी है वो नहीं लगता था। तो लेकिन जब ये एक्ट आया तो बोला भैया जितना पेनाल्टी आप बायर से लेते हो किसी गलती पर, अगर आप गलती कर रहे हो तो आपको भी उतना ही पेनाल्टी देना होगा। इस एक्ट के तहत ये चीज लाया गया। Due to this act, real estate owner cannot buy another other property from the money given by the buyers for a specific property. मान लीजिए आपको, मैं, आप रियल एस्टेट हैं, आप रियल एस्टेट के एम्प्लॉयर हैं, आपको मैंने बोला कि ये लो भैया दो लाख रुपए, पांच लाख रुपए, आप एक काम करो मेरे लिए घर खोज लो। अब आपको पांच लाख मिला तो आपका दिमाग इधर उधर घुमा और सोचे क्या कि चलो वहां जमीन मिल रहा है, आप, आपके पास पैसा था मेरा वाला, और आप क्या किए, क्या किए गए दूसरे जगह जमीन खरीद लिए। जब मैं बोला कि भैया मेरा घर दो, तो आप बोल रहे हो कि दो, दो साल और लगेंगे, एक साल और लगेंगे, अरे कुछ ऐसा चल रहा है, कुछ ऐसा चल रहा है। तो उस जगह को जब से ये RERA एक्ट आया तो ये सारी चीजें गायब हो गई। और अगर आ, जो रियल एस्टेट के एम्प्लॉयर हैं उसको क्या करना, क्या करना पड़ने लगा कि वो लोग उस मनी को जो एक स्पेसिफिक बायर द्वारा दिया गया स्पेसिफिक प्रॉपर्टी के लिए, वो लोग अदर प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट नहीं कर पाए। तो ये तो हमारे लिए प्रॉफिटेबल है ना, जो बायर्स हैं उनके लिए प्रॉफिटेबल है, बहुत अच्छी चीज भी है, ये फेयर चीज है। Due to this act, 70% of the money which is uh, being given by the buyers by the uh, to the real estate is kept in a special account, uh, special account which is being governed by the RERA. ये क्या होता था ना, जब मैं आपको पैसा दिया तो मान लो एक लाख दिया तो एक लाख का सत्तर परसेंट मतलब सेवेंटी थाउजेंड रुपीज एक स्पेशल अकाउंट में रखा जाता है और उस अकाउंट से आप पैसे निकाल नहीं पाओगे रे, बिना RERA के जो रेगुलेटरी बॉडी है उनके परमिशन से।
आपको क्या करना पड़ेगा, काम दिखाओ भैया, पैसा लेके जाओ। सत्तर परसेंट पैसा आपको रखना ही पड़ेगा उस स्पेशल अकाउंट में, और खर्चा के लिए हर बार उस बडी से आपको पूछना पड़ेगा जब भी आप विड्रॉ करते हैं करते हैं। They can withdraw the money equal to the percentage of work completed. जो मैं आपको बताया कि जितना काम हुआ भैया उतना ही पैसा आप उस अकाउंट से निकालो। और इस इसका एक और फीचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कभी कभार क्या होता था कि जो है गवर्नमेंट ये रियल एस्टेट वाले क्या करते थे, घर बना देते थे और कह देते थे कि भैया इसमें कुछ प्लान चेंज है, अब मतलब जब आपको दिखाया ये प्रोजेक्ट है, इसे से इसका मैप है, इसका ये है, फिर आपको बाद में बता रहा है कि भैया इसमें कुछ चेंजेस करना है, तो ये चेंजेस वो अपने मन से नहीं कर सकते हैं। कब से? जब से ये RERA act लाया गया। तो वो क्या, उसमें क्या, तब कैसे वो चेंज करेंगे? तो if they want to change something in the building plan they can change only if 67%, सड़सठ परसेंट अगर buyers are agree for the change, अगर सड़सठ परसेंट बायर्स एग्री हैं उस चेंज के लिए, तभी वो लोग कोई रिनोवेशन का वर्क या कोई चेंजेस बिल्डिंग प्लान में ला सकते हैं। ये था हमारा एक short topic that is RERA, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अब अगला वीडियो शायद एनबीसी पे है, तो इस वीडियो में इतना ही। और मैं लास्ट में ये कह के जाऊंगा कि प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कर देना यार। अभी मैं अपना आ, मतलब जो जॉब के साथ में बहुत ही टाइम लेकर, मैं टाइम निकाल के प्रेसाइज करके इधर उधर बहुत सारा टाइम इधर उधर मैनेज करके मैं आपके लिए वीडियो ला रहा हूँ, और ये पीपीटी पे लिखना भी थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो आ, आप बस एक काम करो, बस आप सब्सक्राइब कर दो। वीडियो तो पसंद आया ही होगा। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.